हेलो दोस्तों नमस्कार, मैं sunil Chauhan business idea लेकर के आपके लिए आया हूँ। बहुत ही बिजनेस आइडिया जो है बहुत यूनिक बिजनेस मैं बताने वाला हूँ आपको, ठीक है। लेकिन आप अगर ये सोचते हैं कि हमारी किस्मत में यही लिखा है, हमको यही करना है, तब आपके लिए शायद ये वीडियो ना हो, ठीक है। तो आपने ये भी सुना होगा कि अपने संघर्ष से किस्मत की रेखा बदली जाती है, ठीक है। तो ये सही है। आप संघर्ष करो, मेहनत करो, किस्मत को छोड़ो, आप ऑटोमेटिक आगे बढ़ोगे, ठीक है। आपको विपत्ति मतलब कि खराब परिस्थितियों में सभी लोग बोलते हैं ना कि परिस्थितियों का आप वो नहीं बोलते हैं कि हम जो है समझौता कर लिए। समझौता आपको परिस्थितियों से नहीं करना है, आपको उससे डट के उसका मुकाबला करना है, उसको बताना है कि हम कर सकते हैं और हंड्रेड परसेंट आप कर सकते हो। इसमें कुछ करना नहीं है, सिर्फ आपको थोड़ा से मगज लगाना है, थोड़ा अपनी बुद्धि मगज लगा करके आगे बढ़ना है, अपना टाइम टू टाइम टेबल से काम करना है, ठीक है। घड़ी इधर मेरी लगी हुई है, ठीक है। इस प्रकार से आपको काम करना है तो आप डेफिनेटली आगे जाओगे, कोई रोक नहीं सकता। भाई जो रोजाना अपना काम वर्क करेगा कौन रोकेगा वो उसको, क्योंकि टाइम मूल्यवान चीज़ होती है, उसका प्रयोग आप करो, ऑटोमेटिक आप आगे जाओगे। वही तो एक अनमोल चीज़ है, आप उस पर काम करने लगे तो सारा काम खत्म आपका, ठीक है। आप ये business Idea का जो वीडियो मैं बता रहा हूँ अंत तक आप देखिएगा, सारी नॉलेज आपको मिलेगी, हंड्रेड परसेंट गारंटी है। इसमें कोई ऐसा चीज़ नहीं मिलेगा जो आपके काम ना आए, ठीक। और दूसरी बात कि यह बिजनेस आपको अंत तक देखना इसलिए मैं बोल रहा हूँ, इसमें मैं लास्ट में एक जनरल नॉलेज की एक क्वेश्चन का आंसर बताऊंगा, जिससे आपके दिमाग में वो बात रह जाएगी, वो भूलोगे नहीं, मेरी गारंटी है। और आप उसको अपने बच्चों, भाई, दोस्त, यार से शेयर करोगे, क्योंकि भी, कोई भी छोटी चीज़ कभी ऐसा आ जाता है सुनने पे वो याद रह जाती है, वो भूलता नहीं है कभी आदमी, ठीक है। तो इस बिजनेस में मैं आपको ये बताऊंगा, क्या बताऊंगा, एल्युमिनियम कंटेनर, ठीक। कंटेनर का नाम मत सुनना कि बहुत बड़ा वो कंटेनर, वो खाना खाने वाला एल्युमिनियम कंटेनर जो आता है, जिसको आप सिल्वर कंटेनर भी बोलते हैं, जो आपको होटल में, ट्रेन में, लारी पर, हर जगह आपको देखने के लिए मिल जाएगा। इसमें फूड खाने वाला पैक होता है, आदमी आसानी से खाता है। आपको उसका बिजनेस मैं बता रहा हूँ, ठीक है। तो ये बिजनेस जो है करने के लिए आपको मशीन की को परचेस करना पड़ेगा। मशीन आपको इंडिया मार्ट पे आप रिसर्च करेंगे तो मेरे हिसाब से पाँच साढ़े पाँच लाख रुपए तक मशीन आपको अरेंज हो जाएगी, ठीक है। अब इसलिए साढ़े पाँच और सस्ती भी आएंगे। सस्ती लेने का मतलब है हो सकता है चले ना, या नुकसान हो, या प्रोडक्शन कम हो, कम से कम इतना तो खर्चा करना ही चाहिए मेरे हिसाब से। और मटेरियल आपको पचास से साठ हज़ार रुपये का रॉ मटेरियल आपको लगेगा, रोल आता है जो, सिल्वर रोलर बोला जाता है उसको, वो आपको लाना पड़ेगा। अब मशीन, आप बोलोगे कि मेरे पास पाँच छः लाख रुपए का बजट तो नहीं है, उसकी भी चिंता करने की आपको ज़रूरत नहीं है, ठीक है। आपको जो है P M E G P प्रधानमंत्री एम्प्लॉय जनरेशन प्रोग्राम के तहत आपको लगभग नब्बे परसेंट लोन मिल जाएगा, ठीक है। वो वहाँ से आप जाएंगे तो आपको सारी चीज़ें आपको मिलेगी इस प्रोग्राम के तहत और आपका हेल्प किया जाएगा और उसमें गवर्नमेंट आपको सब्सिडी भी देगी। अब सब्सिडी सुनते हो लेकिन आपको ये समझ में नहीं आता है कि सब्सिडी मतलब आ, क्या चीज़ होता है। सब्सिडी उसको बोला जाता है जैसे गवर्नमेंट जो है गरीब तबके के लोग या जिनको पैसे की ज़रूरत होती है, गवर्नमेंट उनका हेल्प करती है। वो भी दो प्रकार से करती है, प्रत्यक्ष रूप से, अप्रत्यक्ष रूप से। प्रत्यक्ष रूप से उसको बोला जाता है जो दिख, दिखता है सामने कि ये पैसा गवर्नमेंट दी है डायरेक्ट। अप्रत्यक्ष रूप से जो कहीं रेट कम करके या पीछे, जैसे आप सुने होंगे अपने ये गैस सिलेंडर है ना, तो गैस सिलेंडर आप खरीदते हो तो उसका रेट अगर पाँच सौ रुपया है तो पता चलता है कि दो सौ रुपये सब्सिडी मिल गई, दो सौ रुपया गवर्नमेंट आपको रिटर्न दे दिया कुछ दिनों में, ठीक है। तो उसी को सब्सिडी बोला जाता है कि गवर्नमेंट की तरफ से आपको हेल्प, आपको कुछ पैसे की हेल्प है जिससे आपका काम आसान हो जाए, आपको कोई भारी चीज़ हो उस पर आपको फ़ायदा हो जाए, ठीक है। तो आपको नब्बे परसेंट लोन मिल जाएगा और उस पर सब्सिडी भी वो देगी, जो भी देना होगा उसको तीस परसेंट, पैंतीस परसेंट, चालीस परसेंट जो भी सब्सिडी देना होगा वो मिलेगा वहाँ से। तो पैसे का भी आपका आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं। तो इसीलिए मैं बोला कि कम से कम साढ़े पाँच लाख छः लाख के आसपास मशीन आप लेना, ठीक है। अब मशीन में आपको उसमें डाइयाँ मिलेंगे, डाइयाँ मतलब कॉर्नर मतलब स्क्वायर, लंबाई चौड़ाई का आप बॉक्स बनाइए। अब उसमें डाइयाँ चेंज करके आप राउंड भी बना सकते हो, ठीक है। इस प्रकार से आपको बनाना है, ठीक है। तो आपको लगभग मेरे हिसाब से एक बनाने में, जैसे आप कई प्रकार के वेट के हिसाब से बनाना है आपको, कोई ढाई सौ ग्राम, पाँच सौ ग्राम, छः सौ ग्राम, ठीक है। तो आपको मैं सोचता हूँ कि पाँच सौ पाँच सौ ग्राम के हिसाब से आपको अगर मैं बताना चाहूँगा तो इसमें आपको लगभग दो रुपये के आसपास खर्चा आएगा, ठीक है। दो रुपये के आसपास आपको खर्चा आएगा, आप उसको भेजोगे कम से कम पाँच से छः रुपये में, ठीक है, पाँच से छः रुपये में। तो छः रुपये में इसलिए मैं बोल रहा हूँ, डायरेक्ट मैं बताया छः रुपये, इसलिए कि आप उसके बीच में बहुत सारा कई जगह बेच सकते हो। आप बेचने के लिए देखो आ, ये मतलब पाँच या छः रुपये में डायरेक्ट रिटेलर तक में आ गया।
आप उसको होलसेल में, ठीक है, होलसेल वालों को थोड़ा सा कम करके आपको बेचना पड़ेगा। तो होलसेल वालों को आपको ढाई रुपये में आप भेजो, ठीक है, ज़्यादा नहीं उसको कमाना है, सिर्फ पचास पैसे कमाना है। भाई कोई भी बिजनेस बढ़ाने के लिए आपको कम मार्जिन का इन, मतलब कि आपको प्रॉफिट होगी तो सामने वाला कहेगा कि चलो कोई बात नहीं है, आ, हम लेंगे, तो क्योंकि उसकी भी मार्केटिंग होती है, बहुत लोग देने वाले होंगे। अब ज़्यादा चार्ज करोगे तो शायद आपसे वो मटेरियल ना लें, ठीक है। आप होलसेल में बेचोगे कितने में, 2.5, ठीक है, ढाई रुपये में, ठीक है। और दूसरी बात, छोटे रिटेलर को आप साढ़े तीन रुपये में दो, उनको थोड़ा सा बढ़ा के दो। तो इस प्रकार से आपको बेचना है। तो बेचने के लिए मतलब जैसे आप बनाओगे तो उसको प्लास्टिक में जो है पूरा बंडल का बंडल सौ सौ का या पचास पचास पैक करके या दो दो सौ सौ का पैक करके बंडल बना करके उसको आपको बेचना है, ठीक है। अब उसको मैं सोचता हूँ कि परसेंटेज में डिवाइड कर दो। परसेंटेज में डिवाइड करने का मतलब ये है कि आप होलसेल को जो है तीस परसेंट में बेचो, तीस परसेंट प्रोडक्शन आपका जो होता है उसको होलसेल में बेचो, ठीक है। और तीस परसेंट प्रोडक्शन जो है आप जो है किसको बेचो, रिटेलर को बेचो, ठीक है। जो होलसेल मतलब जो बेचने वाले हैं बड़े बड़े स्टॉक में बेचते हैं उनको मैं तीस परसेंट बताया। रिटेलर मतलब दुकान उकान पे जा करके। बचा चालीस परसेंट। चालीस परसेंट आपको कहाँ बेचना है? चालीस परसेंट बेचने के लिए आप डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट करो, मतलब कि उसको डायरेक्ट आप सेल करो। कहाँ सेल करोगे? आपको छोटे छोटे लारियों पे जाना पड़ेगा, जो रेड़ी लगाए हुए हैं उनसे मिलना पड़ेगा। डेली को उनको कितना चाहिए, सौ पीस दो सौ पीस कितना वो डेली सेल कर सकते हैं, उनको बेचो आप, ठीक है। इस प्रकार से आ, छोटे होटल हैं या छोटा कोई जहाँ पर खाने पीने वाला किसी के या शादी ब्याह का कोई प्रोग्राम पड़ता है, उनसे मिलो आप, उनको सेल करो, दो हज़ार चार हज़ार पीस उनको दो आप। जगह जगह शादी ब्याह गाँव गिराव में बहुत पड़ता है, तो पैक करके कुछ लोग फूड जो है वो देना चाहते हैं, थोड़ा अच्छा लगता है। अगर आपकी पकड़ सरकारी विभाग में है या ऐसी कुछ है, कहीं मिल करके आप ट्रेन के सिस्टम में अगर अपना सिस्टम बैठा लोगे तो और अच्छा है, वहाँ से भी आपको पैसा आएगा। तो इस प्रकार से आप इसको जो है आ, सेल करते हो और बहुत ही बढ़िया इसमें प्रॉफिट है मेरे हिसाब से, ठीक है ना। तो आपको मैं लोन की भी व्यवस्था बता दिया, कहाँ से लोन मिलेगा। अब प्रोडक्शन के हिसाब से आते हैं कि प्रोडक्शन आप निकाल कितना सकते हो। अगर अच्छी मशीन चलेगी ना तो कम से कम हमको लगता है कि आठ हज़ार से नौ हज़ार पीस कहीं नहीं गई है भाई एक दिन में। आठ से नौ हज़ार पीस वो निकलेगा ही निकलेगा। आठ से नौ हज़ार पीस अगर आपको निकलता है एक दिन में तो महीने का कितना हुआ? मैं अगर जिस हिसाब से बताया हूँ मेरे हिसाब से आप गणित लगाओगे तो एक रुपया के आजू बाजू आपका प्रॉफिट मिलेगा, ठीक है। तो आठ हज़ार पीस या नौ हज़ार पीस आप निकालते हो तो आठ हज़ार रुपये या नौ हज़ार रुपये आपको प्रॉफिट होगा, ठीक है। इसके बीच का भी अगर आप पकड़ के चलोगे, अगर आठ हज़ार रुपये से करोगे तो आठ तरीक का चौबीस, दो लाख चालीस हज़ार।
मैं ढाई लाख पकड़ता हूँ, ढाई लाख महीने का आपका कमाई कहीं नहीं गया है, ठीक है ना। ढाई लाख रुपया आप आसानी से कमा सकते हो, क्योंकि एकदम ये जाना पहचाना बिजनेस है और मैं इसका सर्वे किया हूँ, बराबर इसको रिपोर्ट में निकाला इसका, जिस हिसाब से इसका बिजनेस ग्रो कर रहा है, क्योंकि आदमी कोई अब के ज़माने में सभी लोग थोड़ा सा फैशनेबल बनना चाहते हैं और वैसे कागज़ वाले में लेके आओगे गिर जाता है खाना, इधर उधर टेढ़ होने का डर होता है। ये थोड़ा सा हार्ड टाइप होता है, कड़क होता है, कड़क होता है इसलिए और अच्छा देखने में भी लगता है। सिल्वर कलर उसका कलर बनाया जाता है, कलर उसमें चेंज कर सकते हो आप, जैसी आपकी इच्छा हो। तो ये जो है आप आ, इस प्रकार से बिजनेस मायने रखता है, आपके लिए बहुत कुछ मायने रखता है, ठीक है। तो ढाई लाख रुपए महीने आप आराम से कमा सकते हो, कोई दिक्कत ही नहीं है, लेकिन करना पड़ेगा। सिर्फ वीडियो देख कर के हाथ पे हाथ रख के बैठे रहने से कोई गाड़ी पार नहीं होने वाली है, ठीक है। और इसमें अगर आपको कोई प्रॉब्लम होता है, कोई सुझाव चाहिए मुझसे, तो कमेंट में आप लिखिए और मुझे भेजिए, ठीक है, मुझे मेल करिए, मैं आपके सारे क्वेश्चन का जवाब दूंगा, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। सिर्फ एक बार आप ठान लो कि मुझे बिजनेस करना है तो करना है, ठीक है। बिजनेस देखो, बिजनेस उनके लिए नहीं बना है जो हाथ पे हाथ धरे हैं बैठे हैं, मैं लखपति बन जाऊंगा, करोड़पति बन जाऊंगा, मेरे पास बहुत गाड़ी हो जाएगी, बंगला हो जाएगी। भाई उसको सपना बोलते हैं और वो नींद में जो है सपना आने वाली बात होती है। हकीकत में सपना देखो आप, हकीकत में सपना देखो और उसके प्रति जागरूक बनो और जागरूक बनाओ, ठीक है। हमारे देश के जो युवा हैं जो नौकरी के पीछे भाग रहे हैं ना, बहुत गलत चीज़ है ये। इतने मेहनत से आप पढ़े लिखे यार, क्यों दूसरे का नौकर बनने जा रहे हो? अपने लिए काम करो ना। इतना मेहनत से आप पढ़ाई लिखाई करने का क्या मतलब है, ठीक। आप पढ़े लिखे तो अपने लिए काम करो, अपने लिए काम करोगे तो आप खुद का मालिक बनोगे। वही पढ़ाई लिखाई आप दूसरे के लिए यूज करोगे, उसके बदले में आपको छोटा सा मोल देगा, आपको पूरी टाइम को कंज्यूम कर लेगा वो, ठीक है। लाइफ में आपको कुछ भी करने होगा ना, उसको पूछ के करना पड़ेगा कि सर मेरे दोस्त की आज शादी है, सर मेरे फ्रेंड की शादी है, आज मेरे को जाना पड़ेगा। नहीं नहीं, आपको इस महीने छुट्टी नहीं मिलेगी, अगले महीने जाना। तो ये सब चीज़ें झेलना पड़ता है, ये सब सारी बातें सुनना पड़ता है, इसलिए अलर्ट हो जाइए, ठीक है। अलर्ट होने में बहुत बढ़िया फ़ायदा है, इसका मज़ा जब आएगा बिजनेस आपका चलेगा। अरे यार पैसे नहीं है, मैं पैसे का सेटिंग बना दिया, कुछ नहीं करना, पहले सेलिंग ही करो, एक ला करके दूसरे को दो, यहाँ वहाँ पहुँचाओ। सिर्फ जो अगर हाई प्रोफाइल वाले बनाते हैं उनसे लेकर के बेचो आप, आपको लगता है बिकेगा नहीं, रास्ता पहले खोल दो अपना, उसके बाद खुद अपना बना के बेचो। आपको आइडिया पड़ जाएगा ना इतना सेल हो रहा है, कितने में जा रहा है, कितने में उठा रहे हैं, ये सब तो है उसमें सब इंक्लूड होगा ना। ये सब सारी चीज़ें आपको जानने वाली बात है, पहचानने वाली बात है। आप जब तक जागरूक नहीं होंगे, जब तक कोई फैसला अपना अडिग नहीं लेंगे, तब तक भाई दिक्कत तो रहेगी। तब तक वो दिक्कत रहेगी कि भविष्य में आप सोच नहीं सकते कि लाइफ में क्या दिक्कत आएगी। ठीक है, आप दस रुपये किसी से मांगने जाएंगे तो आप यही कहेगा अरे यार क्या है दोस्त यार, अभी आप दो दिन पहले बोले होते तो आपको मैं पचास हज़ार रुपये दे दिया होता, आप दस दिन लेट कर गए इसलिए। तो पैसा उसका है भाई, बहाना वो तो बना ही सकता है, क्योंकि आज के ज़माने में लोग पैसा लेने के बाद भी <coughs> वही पैसे अगर सॉरी <coughs> वही पैसे अगर उनसे वापस लो, जैसे मालूम पड़ता है कि क्या गुनाह कर दिए आप। ठीक है, इसलिए ईमानदारी से अब इसका पैसा लो और उसको अगर नहीं हो पाता तो उससे आप बात करो कि आपका पैसा इतना बाकी है और मैं थोड़ा से प्रॉब्लम में हूँ, आपका पैसा मैं दे दूंगा, ताकि उसको लगेगा कि हाँ इसको याद है और भाई को ये पैसे दे देगा। अगर वो उसको नहीं पता चलेगा तो वो मांगने की कोशिश करेगा, जिस दिन वो मांगने की कोशिश करेगा उस दिन आपको अच्छा नहीं लगेगा। ये सब सारी चीज़ बवाल से हटना है, अपना बिजनेस करना है, आगे बढ़ना है, ठीक है।